गर्भावस्ता के समय सही प्रकार से भोजन करना मा और उसकी होने वाले बच्चे के लिए बहुत जरूरी है गर्भ में बल रहे बच्चे का शरीर मा के द्वारा खाए गए भोजन से ही बनता है अगर मा गर्प के दौरान उचित भोजन खाती है तो उसका बच्चा स्वस्त रहता है और बच्चे को जन्ब देने में मा को कोई कठनाई नहीं होती जन्ब के बाद मा का स्वास्थी भी जल्दी ठीक हो जाता है बच्चे को दूद पिलाने वाली मा के लिए यह आवश्यक है कि वह सही भोजन करे क्योंकि बच्चे के लिए पौश्टिक तत्व मा के खाए हुए भोजन से ही दूद में आते हैं जब एक माँ बहुत कम खाती है या उसके भोजन में पॉश्टिक तक कम होती है तो उसके गर्भ में पल रहा शिशु स्वस्थ नहीं हो सकता इसे कुपोशन कहते हैं और ये माँ और बच्चे दोनों के लिए ही हानिकारक है अगर माँ का पॉशन ठीक नहीं होता है तो उसमें कम शक्ती होती है और वह जल्दी बीमार पर जाती है यूं तो गर्भ हवस्ता में मा का वजन पढ़ना सामान्य है किन्तो अगर मा का वजन बहुत अधिक बढ़ जाए तो ये मा तथा गर्भ में पल रहे बच्चे दोनों के लिए नुकसान दायक है अगर मा अधिक मात्रा में ज्यादा तेल में पका हुआ खाना बहुत मीठा खाना जैसे मिठाई, चीनी वाला शर्बत, ठंडा पे या फिर डिबे वाला जूस पीती है तो उसका वजन आवशक्ता से ज्यादा बर सकता है जो उसके और उसके शिशू के लिए अच्छा नही है गर्भावस्ता के दौरान अगर मा अधिक मोटी हो जाती है तो उसमें गंफीर स्वास्तिय समस्याएं जैसे डाइबीटीज और हाई बलड प्रेशर भी हो सकती हैं कभी कभी मा के मोटापे से बच्चे को सामान्य तरह से जन्म दे पाना मुश्किल हो जाता है और ऑपरे बच्चा या तो समय से पहले जन्म ले लेता है या फिर स्वास्तिय सम्भंधी जन्म जात समस्याओं के साथ जन्म लेता है जिससे मा के लिए उसकी देखबाल करना कठिन हो जाता है मा बनना बहुत महत्वपूर्ण और जिमेदारी का कार्या है और यह सच है कि बच्चे के जन्म होने से पहले ही मा अपने परिवार को स्वस्थ बनाने की क्षमता रखती है